हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं आरडी आप सभी के लिए लेके आ गया हूँ simple Interest साधारण ब्याज का पार्ट सिक्स लेकर। तो आपने पार्ट फाइव वन टू थ्री से लगाकर देख लिया है, तो पार्ट सिक्स आज मेरे साथ देखने वाले हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है। जो जो ये एग्ज़ाम्स हैं उन सभी में जहाँ जहाँ ब्याज आता है वहाँ वहाँ आपके लिए ये इम्पोर्टेंट होने वाला है और बहुत ही इजी तरीके से मैं क्वेश्चंस को सोल्व करना सिखाने वाला हूँ। तो देखिए आज इस वीडियो में कौन-कौन से क्वेश्चन मेरे साथ देखेंगे और आज ऐसे क्वेश्चन देखने वाले हैं जिनको आप विद इन टू थ्री सेकेंड कर सकते हैं। बहुत सारों को तो आप ओरली भी कर सकते हैं, मौखिक ही कर सकते हैं। तो कुछ क्वेश्चन मैं आपको दिखाता हूं कि सारे वीडियो में आप मेरे पास किस प्रकार के क्वेश्चन सीखेंगे। तो चलिए आपकी स्क्रीन पे कुछ क्वेश्चन दिखाता हूं मैं आपको पहले। तो ये जो क्वेश्चन आप देख रहे हैं कि कोई धन निश्चित दर से साधारण ब्याज के अंतर्गत छः वर्ष में दो गुना हो जाता है, तो बताएं कितने वर्ष में यह चार गुना हो जाएगा। कुछ ऐसे क्वेश्चन जो ये दुगना तिगुना चौगुना ये साधारण ब्याज में आते हैं, ऐसे compound interest में भी आते हैं, चक्रवृद्धि ब्याज में भी। कोई धनराशि पाँच वर्ष में दुगनी हो जाती है साधारण ब्याज से, तो ये राशि आठ गुनी होने में कितना समय लेगी। इस प्रकार के कुछ क्वेश्चंस जो दुगना तिगुना होने के आते हैं, यही चीज़ें परसेंट दर के साथ भी हो सकती हैं कि तीन परसेंट दर से चार गुनी हो जाती है तो कितने परसेंट दर से सात गुनी हो जाएगी एक निश्चित समय में। इस प्रकार के कुछ क्वेश्चंस कि तीस परसेंट वार्षिक दर से कुछ वर्षों में चौगुनी तो उतने ही समय में छः गुनी कब हो जाएगी। तो ये बातें आज मेरे साथ देखने वाले हैं। कुछ इस प्रकार के क्वेश्चन भी कि किसी राशि का साधारण ब्याज उसके मूलधन का एक बटा सोलह है, वह संख्या जो प्रतिशत में ब्याज की दर को निरूपित करती है वर्षों में ब्याज की संख्या के बराबर हो, तो आपको वर्ष बताने थे। तो ये इस प्रकार की चीज़ें आपसे कई बार एग्जाम्स में पूछी है और भिन्न-भिन्न एग्जाम्स के लिए ये इंपॉर्टेंट है। पार्ट वन टू थ्री सब आपने देखे होंगे, तो मेरे साथ जुड़े रहिए। बहुत ही छोटा वीडियो होने वाला है लेकिन आपके लिए इम्पोर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इसमें मैं दस बारह क्वेश्चन शामिल करने वाला हूँ और वो सभी क्वेश्चंस आप दो पाँच सेकंड में ही कर देंगे। ऐसे आसान तरीके मैं आपको सिखाने वाला हूं कि ऐसे क्वेश्चंस को कैसे करेंगे, ना कोई सूत्र की जरूरत है। ब्याज आप सीख चुके हैं पार्ट वन टू थ्री फोर, पिछले वाले सभी पार्टों को आप कंटिन्यू देखें जिससे कि आपको ब्याज का पूरा फॉर्मेट समझ में आ सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप चैनल में यदि आप नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें और यदि आपको ये काम अच्छा लगे तो आप एक अच्छा सा लाइक और कमेंट मुझे कर भेजिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन से।
तो क्वेश्चन है कि कोई धन निश्चित दर से साधारण ब्याज के अंतर्गत छह वर्ष में दो गुना हो जाता है, तो बताइए कितने वर्ष में वह राशि चार गुनी हो जाएगी। इस प्रकार की कोई चीजें आपको दे रखी हो तो आपको करना क्या है। आप ये जान चुके हैं पिछले पार्टों में कि साधारण ब्याज होता है वो हर साल इक्वल मिलता है, बराबर मिलता है, यानी कि पहले साल आपको सौ रुपया मिल गया तो हर साल सौ सौ रुपया मिलता है। ये बात जानते हो तो इस क्वेश्चन को पाँच छः सेकंड में आप इजीली कर सकते हैं। तो चलिए मैं समझाता हूं कि इसमें दो स्टेप हैं। पहले धन कह रखा है दो गुना हो जाता है और फिर कह रखा है कि राशि को चौगुना करवाना है। तो यहाँ पर दो स्टेप हैं आपके पास में, इन दोनों स्टेपों में आपको ब्याज बराबर करना है, यानी एक एक वर्ष का जो ब्याज होना है वो इक्वल होगा। तो चलिए प्रश्न कह रहा है छह वर्ष में दो गुना, तो राशि दो गुना हो जाने का मतलब आप ये समझते हैं कि ब्याज एक गुना हो जाएगा। ब्याज एक गुना होगा तो आप ये कह सकते हैं कि सर दो गुनी राशि तो ब्याज हो गया एक रुपया। अब ये ब्याज मिल रहा है छह वर्ष का, तो एक में छह का भाग दे लें, एक वर्ष का ब्याज बन गया। बहुत सिंपल है, ध्यान से समझिएगा। छह वर्ष में दोगुनी धनराशि हो जाती है तो आप कहेंगे सर ब्याज एक रुपया मिल रहा है और छह वर्ष में मिल रहा है, तो एक में छह का भाग देने से एक वर्ष का ब्याज, और साधारण वर्ष साधारण ब्याज में हर वर्ष का साधारण ब्याज बराबर होता है, प्रत्येक वर्ष में ब्याज बराबर मिलता है, इसलिए वो साधारण ब्याज है। चक्रवृद्धि ब्याज तो बढ़ बढ़ के मिलता है। चलिए, तो कितने वर्ष में वह राशि चौगुनी हो जाएगी? चौगुनी राशि हो जाएगी। चौगुनी होने का मतलब है ब्याज तीन रुपया मिलेगा। यहाँ नीचे जो आप सोल देख रहे हैं वो मैं ब्याज को इक्वल कर रहा हूं, एक वर्ष का ब्याज बना रहा हूं। तो दोगुनी राशि तो एक बटा छह लिख दिया मैंने, छह वर्ष में दोगुनी तो एक बटा छह यानी एक रुपया ब्याज छह साल का। चौगुनी राशि तो तीन रुपया ब्याज वो कितने वर्ष में हो जाएगा? समय गायब है, टी गायब है, तो नीचे टी को मैंने टी रहने दिया। अब आप देखिए, अब यहां से आप इसे कंपेयर करते तो मेरे हिसाब से बहुत इजी तरीके से देख पाते। एक बराबर तीन है तो आप ये कह सकते हैं छह बराबर अट्ठारह होगा। देख के भी बता सकते हैं कि ये छह बराबर अट्ठारह होगा, या पक्षांतरण भी कर सकते हैं, तो आपका सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाता। इसमें ज़्यादा से ज़्यादा आपको पाँच सेकंड लगनी है, थोड़ा सा आप ध्यान से देखिएगा। आप ऐसे कंपेयर भी कर सकते हैं, एक बराबर तीन तो छः बराबर अट्ठारह होगा, या टी को आप पक्षांतरण करते तो टी इधर चला जाता तो टी एक से गुणा होता तो टी बराबर आपका छः गुणा तीन अट्ठारह आ जाता। कैसे भी कर देते, बेहद आसान सा क्वेश्चन था। चलिए इस प्रकार के मैं कुछ क्वेश्चंस के साथ प्रैक्टिस करवाता हूं आपकी। तो पटवारी, CTET, रीट जिन जिन के है ये, और जितनी भी एग्जाम है एनटीपीसी वगैरह, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आप एनटीपीसी के लिए अलग से ब्याज पढ़े। क्वेश्चंस की प्रैक्टिस अलग-अलग स्तर में लगाते रहिए, वो ही आपके लिए नौकरी लगने में सहायक होगा। चलिए इस क्वेश्चन को कैसे आप तीन से पाँच सेकंड में बनाते, बहुत आसान है।
चलिए, एक राशि साधारण ब्याज पर पाँच वर्षों में तिगुनी हो जाती है, कितने वर्षों में पाँच गुनी हो जाएगी? तो आपको क्या करना था, पाँच वर्षों में तिगुनी, अभी कहा मैंने कि एक साल का ब्याज बराबर कर लें, तो एक साल का ब्याज क्या होता, तीन गुनी का मतलब है दो गुना ब्याज मिलना, दो रुपया ब्याज मिल रहा है एक रुपये का, यानी तिगुनी राशि हो जाने का मतलब है दो रुपया ब्याज मिलना, राशि तिगुनी ब्याज दो गुना, तो कितने वर्षों में, पाँच वर्षों में, दो में पाँच का भाग दे लें। फिर कह रखा है कि पाँच गुनी हो जाएगी, कितने सालों में पाँच गुनी हो जाएगी, तो प्रत्येक साल का ब्याज बराबर होता है, यहाँ पर आपने एक साल का ब्याज बना लिया दो बटा पाँच, तो इधर भी आप क्या करें, कितने वर्षों में पाँच गुनी हो जाएगी, तो अब आप क्या करेंगे, पाँच गुनी होने का मतलब चार गुना ब्याज मिलेगा और कितने वर्षों में, तो टी का भाग देने से ये एक साल का बनेगा। ऐसे आप इसको बराबर कर लेंगे तो बहुत आसान है। तो आप इस बात को समझ पाए होंगे कि जब भी कहे कि पाँच वर्षों में तिगुनी, तो आप ये समझ जाएं कि दो गुना ब्याज मिल रहा है यहाँ से और दो गुना ब्याज पाँच साल में मिल रहा है, तो पाँच गुनी राशि मतलब चार गुना ब्याज कितने साल में मिलेगा। बहुत आसान है, एक एक साल का ब्याज बराबर कर लें, तो टाइम का भाग दिया है मैंने ब्याज में, तो एक साल का ब्याज बराबर। अब आप इसे कंपेयर कर सकते हैं। अब कंपेयर कैसे करेंगे वो आपको मैंने बताया कि दो का मान यदि चार हो रहा है तो पाँच का मान दस हो जाएगा। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो सकता। ये बहुत इजी है, आप ऐसा ही समझ लें कि दो का मान चार हो रहा है तो पाँच का मान दस, यानी दो बराबर चार तो पाँच बराबर दस। या फिर आप पक्षांतरण कर सकते हैं, इस टी को इधर ले जाते तो टू टी, दो टी के बराबर पाँच चौक बीस हो जाता। ये देख के गणना हो सकती है, दो टी बराबर बीस हो तो एक टी बराबर बीस काट देता, दो से दस आ जाता। उत्तर दस वर्ष आप कहते तो आपको नंबर पूरा मिलता। तो ये इजी है, बहुत बार आपके पास अलग-अलग परीक्षाओं में इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे हुए हैं। चलिए एक और क्वेश्चन, मैं इसी प्रकार के दो चार क्वेश्चन लेकर आपको प्रैक्टिस करवाता हूं। यदि वार्षिक साधारण ब्याज की दर पर रखी हुई कोई राशि पांच वर्ष में दुगनी हो जाती है तो वही राशि आठ गुना होने में कितना समय लेगी। देखिए ये दुगनी हो जाती है, फिर आठ गुनी कब होगी, तो आपको करना क्या है इसमें, सिंपल सी बात करनी है कि आपको एक साल का ब्याज बराबर करना है। एक साल का ब्याज बराबर कैसे करना है वो आपको दिख ही रहा है, पिछले क्वेश्चंस में भी देखा। पांच वर्षों में दोगुनी राशि दोगुनी होने का मतलब है ब्याज एक गुना मिल रहा है, तो एक रुपया ब्याज मिल रहा है कितने साल में, पांच में, तो एक बटा पांच लिख लें बराबर। दूसरी लाइन में देखें राशि आठ गुनी, आठ गुनी होने का मतलब है सात गुना ब्याज मिलेगा। आठ गुनी राशि हुई है तो एक गुनी तो आपने दी थी, सात गुना ब्याज मिला। तो ये समझ गए होंगे एक और सात में कहां से ला रहा हूं, उत्तर खत्म। समय पूछा है, समय का आप भाग दे रहे हैं, नीचे टी को टी रख लें। अब मैंने आपसे ये कहा था कि आप एक बराबर सात मान लें तो पांच बराबर पैंतीस, एक बराबर सात हो तो पाँच बराबर पैंतीस, सी ऑप्शन आपका राइट आंसर होता। या पक्षांतरण कर सकते हैं, टी इधर जाता तो एक से मल्टीप्लाई होता तो टी बराबर पाँच इधर जाता तो सात पंजे पैंतीस आता, राइट आंसर पैंतीस वर्ष आपका हो जाता। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो ये दो तीन सेकंड में आप कर पाएंगे, जब भी अब इन फ्यूचर ऐसा क्वेश्चन आएगा उसे आप। साधारण ब्याज की विशेष दर पर कोई धनराशि दस वर्षों में सात गुनी हो जाती है, उसी दर पर यह धन कितने समय में दस गुना हो जाएगा? बहुत सिंपल, सात गुना होने का मतलब ब्याज मिला छह गुना, छह गुना ब्याज मिला दस वर्षों में, बराबर ब्याज बराबर कर दें, दस गुना ब्याज, दस गुनी राशि हो जाएगी, ब्याज नौ गुना मिलेगा। ये छह और नौ आपको ये जितना गुना हो जाता है उसमें एक एक कम कर करके लेना था। कितने समय में, टी। बहुत ही आसान है। अब आप इसे काट लेते या पक्षांतरण कर लेते, बहुत ही आसान था। तो छः का नौ हो गया तो डेढ़ गुना हो गया, तो दस का डेढ़ गुना होता है पंद्रह। डायरेक्ट भी लगा सकते थे या इसको काट के देखते। इसे मैं दो से काटता तो ये तीन था और ये पाँच था, तीन नौ बनता है, तीन का तिगुना है नौ तो पाँच का तिगुना नीचे पंद्रह आ जाता। वैसे भी कर लेते या इसे काटने के बाद पक्षांतरण करते तो इधर टी जाता तो थ्री टी होता, थ्री टी के बराबर इधर नौ पंजे पैंतालीस होता, थ्री टी बराबर पैंतालीस होता तो टी बराबर आप पैंतालीस को काटते तो पंद्रह उत्तर आता। डायरेक्ट भी लगा सकते थे, बहुत आसान था। तो ये छोटे छोटे क्वेश्चंस आते हैं आपके पास में, इस प्रकार के क्वेश्चन इन फ्यूचर जब भी आपके पास आए तो आप तुरंत से उसे सॉल्व कर दें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन मैं आपको दिखाता हूँ, कुछ इसी अंदाज के और क्वेश्चन लेता हूँ मैं। अब इसे ध्यान से कीजिएगा, कई बार ऐसे क्वेश्चंस को आप गलत कर देते हैं, जल्दबाजी में उल्टा सीधा कुछ लफड़ा रटते हैं। मैंने आपको कहा कि हर साल का ब्याज यहाँ बराबर होने वाला है, हर वर्ष का ब्याज बराबर होगा। कोई धन निश्चित दर से तीन वर्ष में दो गुना हो जाता है, तीन वर्ष में दो गुना तो अभी मैंने बताया कि आप ब्याज दो गुनी राशि होती है तो ब्याज होता है एक गुना, और तीन वर्ष में तो एक बटा तीन इस प्रकार से कर रहे थे। बारह वर्षों में कितना गुना हो जाएगा? अब देखो वर्ष दिया है, नीचे की चीज दी है टी, पिछले वाले प्रश्नों में टी गायब था, इसमें नीचे की चीज दी है कि बारह वर्ष है और कितना गुना हो जाएगा। तो यहां पर ब्याज नहीं है आपके पास कि ब्याज कितना हो जाएगा। अब मान लो कि चार, ब्याज चार होगा तो गुना पांच होगा, ये ध्यान रखें। ब्याज आएगा यहाँ, नीचे निकालेंगे तो ब्याज आएगा, तो तीन बराबर बारह है तो एक बराबर कितना होने वाला है। तो आप ये कहते हैं कि तीन बराबर यदि बारह है तो एक बराबर चार होगा, तीन चौक बारह, तो ब्याज हुआ चार। अब कई लोग क्या करते हैं, चार गुना उत्तर लगा देते हैं, उत्तर लगाना था पांच गुना, क्योंकि यदि ब्याज चार गुना हो आई चार हो तो अमाउंट राशि कितनी गुनी हुई, पाँच, क्योंकि आपने एक रुपया तो पी दिया ही होगा। तो ऐसे अपन सोच रहे हैं जैसे अनुपातिक तौर से पहले भी देखी थी आपने, तो ये बहुत इजी है और इनको लगा भी पाएंगे आप। तो चार गुना उत्तर नहीं लगा दें इसमें, सेम वैसे ही सोचेंगे। एक साल का ब्याज बना लें, तीन वर्ष में दो गुना, तो एक, एक गुना ब्याज मिला है तीन वर्ष में, एक बटा तीन लिख दिया मैंने एक साल के ब्याज के लिए। बारह वर्षों में कितना गुना, तो मैंने बारह नीचे भाग दे दिया और ब्याज का पता नहीं चला तो ब्याज को ऊपर रख लिया। इसे सोल्व किया पक्षांतर से कैसे भी कर लें, डायरेक्ट भी सोच लें, तीन बारह हो गया तो एक चार होगा, क्योंकि तीन चौक बारह तो एक गुणा चार ऊपर कर लेते, तो चार रुपया ब्याज मिला है। उत्तर बताएंगे कि कितना गुना है, तो आप बताएंगे पांच गुना ये धन हो गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यही बात यदि दर के साथ आ जाए, देखिए अब तक सीखा आपने कि समय के साथ तीन वर्ष में इतनी गुनी, अब तीन परसेंट से इतनी गुनी, ऐसे क्वेश्चन आ जाए। दर में भी सेम वही सोचना है, उसी अनुपात में तीन गुनी हो जाती है राशि साधारण ब्याज से तीन परसेंट की दर से चार गुनी हो जाती है। चार गुनी होने का मतलब आप कहेंगे कि तीन गुना ब्याज मिलता है सर, और कितने परसेंट से, तीन परसेंट से, तीन परसेंट से तीन गुना तो तीन बटा तीन परसेंट कर लें आप। जैसे आप ब्याज बटा दर कर लें, वहां ब्याज बटा समय किया है आपने, सेम कितने प्रतिशत की दर से ये सात गुनी हो जाएगी। सात गुनी का मतलब आप सात नहीं लेंगे, छह लेंगे, और बटे में कितने परसेंट, ये दर का परसेंट बताना है। बहुत छोटी बात, तीन परसेंट, तीन चार गुनी का मतलब तीन गुना ब्याज, और यहां पर सात गुनी का मतलब छह गुना ब्याज, तो तीन का छह हो गया तो ये डबल हो गया। तो यहां भी दर आपको तीन परसेंट से छह परसेंट ही लेनी पड़ेगी। बहुत आसान थी। ऐसे ही जैसे पिछला सवाल कर रहा है सेम टू सेम वैसे की वैसे ही यहाँ पर समय के, वहां समय के साथ था, यहाँ आप दर के साथ करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं कि अगला क्वेश्चन कैसे करते। तो ये दर वाले भी आसानी से एक और दर का प्रश्न ले रहा हूं मैं। तो यहां समझे होंगे आपको करना क्या था कि ऊपर आपको ब्याज रखना है और नीचे दर रखनी है बराबर, फिर सेकंड केस का जो ब्याज है, सेकंड वाला ब्याज है वो रखना है और नीचे सेकंड वाली दर रखनी है। पिछले वाले क्वेश्चन में ब्याज बटा समय था और दूसरे वाला ब्याज बटा समय था, ये काम मैं कर रहा हूं यहाँ। चलिए तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं कि इसे कैसे करते। कोई धन तीस परसेंट की वार्षिक दर से कुछ वर्षों में चौगुना, चौगुना होने पर ब्याज कितना हुआ, तो आप कहते हैं सर ब्याज तो तिगुना ही हुआ, और कितने परसेंट से, तो आप कहते तीस परसेंट से बराबर उतने ही समय में कितने परसेंट वार्षिक दर से छह गुना, छह गुने का मतलब है कि पांच। ब्याज की दर बताइए, तो दर आपको पास में आर गायब थी। अब मैंने आपको कहा यहां से काटेंगे आप इसे, चलिए यहाँ तीन को काट देते तीस से दस बार, तो आर इधर आता और ये पाँच उधर जाता, तो तीन का पाँच हो गया तो तीस का कितना होगा, तो आप कहते पचास, तो आर बराबर हो जाता पचास परसेंट। तो बहुत ही इजी काम था ये। तो आपको सिंपल सी दो बातें आपने सीखी यहाँ पर कि ऐसे क्वेश्चन में एक तो समय के साथ आता है और एक दर के साथ। जो पिछले वाले शुरुआती क्वेश्चन थे वो समय के साथ थे और ये दर के साथ थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिखाता हूँ अब मैं आपको, एक अलग टाइप का क्वेश्चन लेते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ऐसा भी। कई बार आपके रेलवे, एसएससी या अन्य कई जगह फर्स्ट ग्रेड, CTET वगैरह की एग्जाम्स में भी आया हुआ है। चलिए इस कैटेगरी का क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है और ये आसान भी है। आज के बाद आप ऐसे क्वेश्चंस को बहुत इजी तरीके से कर पाएंगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को Share करें और लाइक भी करें। सब्सक्राइब नहीं किया है तो अपने साथियों को भी सब्सक्राइब करवाएं और ख़ुद भी करें। व्हाट्सअप फेसबुक पे इसे Share कर दें, जिससे कि मैं आपके लिए ऐसी बहुत सारी वीडियो ला सकूं और आप मैथ्स और रीजनिंग में स्ट्रॉन्ग बन सके। प्लेलिस्ट में बहुत सारी वीडियो हैं, आप वहां जाकर उसे भी चेक कर सकते हैं और वहां से देख सकते हैं। आपके एग्जाम के सिलेबस के जो जो टॉपिक हैं आप टॉपिक वाइज वहां पार्ट वन टू थ्री करके देखें और पसंद आए तो प्लेलिस्ट के लिंक को ही पूरे के पूरे को आप Share कर दें। चलिए नेक्स्ट छप्पन नंबर का क्वेश्चन क्या है। किसी राशि को उतने वर्षों के लिए कर्ज दिया जाता है जितना कि ब्याज का दर परसेंट है। कई बार ऐसे कहता है कि वर्षों का जो टाइम है और जो दर है वो संख्यात्मक रूप से बराबर है, टी बराबर आर है। ऐसा कभी भी कहे तो आपसे कहेगा साधारण ब्याज मूलधन का इतना हो जाता है। साधारण ब्याज मूलधन का, मूलधन का मतलब मूलधन को 25 मान लें और साधारण ब्याज को 16 मानकर भी कर सकते हैं, टी और आर को इक्वल मान के कर सकते हैं, कैसे भी कर सकते हैं। लेकिन ऐसा क्वेश्चन आए तो आपको एग्जाम में क्या करना है, जब भी कहे कि साधारण ब्याज मूलधन का सोलह बटा पच्चीस है तो ये जितना गुणा है सोलह बटा पच्चीस, जितना गुणा है इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना, सौ से गुणा करना, यानी ब्याज को सौ से गुणा करते हैं और ये टी आर का स्क्वायर बन गया, तो यहाँ से टी या आर का स्क्वायर था तो इसका रूट कर दें। छोटी सी बात है, ये जितना गुना है उसको सौ से गुणा कर दें और उसका रूट कर दें, तो पच्चीस चौक सौ ये चार बार काटता और सोलह होता है चार का रूट, और रूट सोलह का मतलब है चार और रूट चार का मतलब है दो, यानी सोलह चौक चौंसठ भी करके कर सकते हैं कि आठ। यहाँ से दस दर परसेंट होती आठ परसेंट और वर्ष टाइम होता आठ वर्ष, तो वर्ष के मान भी वही है जो दर का मान है। तो बहुत सिंपल था। करना क्या है ऐसे क्वेश्चन में, ये जितना गुना है उसको सौ से गुणा कर लें, सौ से गुणा कर लें, यहाँ एक वर्ग संख्या बनेगी, यानी सोलह चौक चौंसठ, या अलग अलग भी इसके टुकड़े करके निकाल सकते थे, तो ये आसान था, वो चौंसठ बनेगा, वो आपके लिए बहुत ही इजी था।
चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं कि अगला क्वेश्चन आपके लिए क्या है। कुछ इसी प्रकार का है, फर्स्ट ग्रेड 2016 आरपीएससी द्वारा पूछा हुआ है। तो ये क्या था, किसी राशि का साधारण ब्याज उसके मूलधन का एक बटा सोलह है। साधारण ब्याज उसके मूलधन का एक बटा सोलह है। तो अभी जो बात करी थी पिछले क्वेश्चन में वही है। आगे देखिए क्या कह रहा है, वह संख्या जो प्रतिशत में ब्याज की दर को निरूपित करती है ब्याज के वर्षों की संख्या के बराबर है तो समय होगा। तो अभी मैंने कहा जितना गुणा कह रखा है, ब्याज मूलधन का जितना गुणा है उसको आप सौ से गुणा कर दें और उसका रूट कर दें। तो सौ से मैं गुणा करता तो ऊपर आप देख रहे हैं सौ का जो रूट होता, या आप चार से काट लेते इसे ऊपर आता पच्चीस, रूट के अंदर ही काट रहा हूं मैं, नीचे आता चार, ऊपर तो आ जाता पच्चीस का रूट होता है पाँच और चार का रूट होता है दो। पाँच बटा दो का मतलब होता है ढाई वर्ष ए, यानी पाँच बटा दो आप ढाई वर्ष कह देते। तो आपको कुछ नहीं करना है। ऐसा क्वेश्चन जब भी आपके पास आए तो आप साधारण ब्याज मूलधन के जितना गुणा कह रखा है उस एक बटा सोलह गुना, सोलह बटा पच्चीस गुणा, एक बटा चार गुना, तो उसको सौ से गुणा करें और तुरंत से रूट कर दें उसका। बहुत इजी था ये। तो ये दर परसेंट भी आ जाएगा और ये समय भी। समय पूछे तो ढाई पर ढाई वर्ष बता दे और दर पूछे तो ढाई परसेंट बता दे। चलिए तो ये इजी क्वेश्चन थे। एक और क्वेश्चन मैं आपको दिखाता हूँ, अंतिम क्वेश्चन है ये आज का, फिर नेक्स्ट पार्ट में मिलेंगे। यदि किसी राशि का साधारण ब्याज मूलधन का चार बटा नौ गुना है, ऐसा किसी ने कह दिया कि मूलधन का चार बटा नौ गुना है, तो आपको ये इसके तुरंत बाद ये बोल दे कि ब्याज की दर समय समान है, दर और समय समान है, संख्यात्मक वैल्यू समान है। जब भी ये संख्यात्मक वैल्यू समान वाला क्वेश्चन आए तो आप इनको जितना गुना है उसको सौ से गुणा करके रूट कर दें, वही दर आ जाएगी, वही समय आ जाएगा। चलिए तो यहाँ ये कट नहीं रहा है तो मैं इसे सॉल्व कर देता। अब यहाँ पर सोल्व डायरेक्ट ही कर लेना है। चार जो रूट के अंदर है, चार का रूट होता है दो, सौ का रूट होता है दस, तो ऊपर तो बीस आ जाएगा और नीचे तीन आ जाएगा। नौ का रूट होता है तो बीस बटा तीन, बीस बटा तीन देख लीजिए कौन सा है, छः सही दो बटा तीन को कहते हैं बीस बटा तीन। बीस बटा तीन में यानी कि बीस में आप तीन का भाग देंगे तो छह बार पूरा जाएगा और दो बटा तीन आपके पास और बचेगा, यानी बी ऑप्शन आपका राइट आंसर होता। तो मेरे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए आप सभी का तहे दिल से शुक्रिया। फिर से नए वीडियो में मिलूंगा, तब तक आप पुराने वीडियो देखते रहिए, इसको भी बार-बार देखते रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा इनको शेयर करते रहिएगा और एक लाइक और एक प्यारा सा कमेंट मुझे नीचे लिख भेजिएगा। फिर से मिलूंगा एक नए वीडियो के साथ इसी के नेक्स्ट पार्ट में। तब तक आप अपना ख्याल रखिएगा और खुश रहिएगा। धन्यवाद।